दवाइयों के बारे में बात करने से पहले कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं जो भी घर में होना बहुत ज़रूरी होता है जब छोटे बच्चे घर में हैं। फॉर एग्जांपल Tweezers, बच्चों में बहुत कॉमन होता है कांटा चुभ जाना। अब वो कहीं से भी वो लोग ले आते हैं, कभी-कभी पेंसिल शार्प करते हैं ना, उसी की वजह से जो उसका शार्प किया हुआ जो कचरा है वो कहीं स्किन में चुभ जाता है और वो निकालना ना अंगुली से बहुत मुश्किल होता है और सेफ्टी पिन से तो कोशिश भी मत करना। तो सेफेस्ट वे तरीका होता है Tweezers को यूज़ करके निकालने का। तो इसीलिए मेक श्योर कि आपके घर में ट्वीज़र ज़रूर हो अगर छोटे बच्चे हैं तो। सेकेंड चीज़ है Digital Thermometer. Digital Thermometer क्यों? मैं वो वाला नहीं बोल रही हूँ जो आजकल कोरोना में ऐसे दूर से ऐसे टच करके देखते हैं, वो नहीं, वो भी आप ला सकते हो बट उतना महंगा इन्वेस्ट करने का ज़रूरत नहीं है। जो एक नॉर्मल Digital Thermometer होता है वो इसलिए क्योंकि Digital Thermometer को बच्चा अगर गुस्से में है या बच्चा अगर रो रहा है या नहीं चेक करवाना चाहता अपना बुखार, इधर उधर फेंकेगा, कांच वाला अगर होगा तो वो टूट जाएगा, बहुत रिस्की होता है। इसीलिए ये जो Digital Thermometers होते हैं ये मोस्टली प्लास्टिक के होते हैं, टूटने का डर बहुत कम रहता है गिरने से। So try to have a digital thermometer at home. Lice यानी कि जू निकालने की कंघी। बच्चे जब स्कूल जाते हैं तो बहुत कॉमन होता है कि किसी और बच्चे से उनके भी सर पे जुएँ आ जाए और उसकी बात ढूँढने लगे कि कौन सा कंघी लाना है या कौन सा शैम्पू लगाना है, ये सब डिस्कस, ये सब ढूंढे इंटरनेट पे। उससे अच्छा है एक कंघी हमेशा अपने घर पे रखिए जुएँ वाली। एक Syringe यानी कि एक इंजेक्शन जिसका जो सुई है उसको खोल के अलग रख दो, सिर्फ Syringe हर वक्त घर पे रखो। ये दो चीज़ों के काम आती है। पहला, बच्चों को आप दवाई देने में बहुत इजी रहता है। जब चम्मच से पिलाते हैं ना, बच्चा ऐसे ऐसे करके गिरा देता है, मुंह टेढ़ा मेढ़ा कर लेता है, तो it's very difficult. Second चीज़, माप में भी इजी रहता है। डॉक्टर बोलता है पाँच एम एल देना है, तीन एम एल देना है, ढाई एम एल देना है, तो वो एम एल है ना बहुत ईजीली नापा जाता है। आपने इंजेक्शन से ऐसे भरना है और देखना है कि इतना एम एल हो गया, तो नाप भी पूरा रहता है, प्लस चारों तरफ स्पिल भी नहीं होता। नेक्स्ट है Insect Repeller, यानी कि जो मच्छर भगाने के लिए या फिर इंसेक्ट्स को अपने से दूर रखने के लिए जो क्रीम्स आती है ओडोमॉस की, या फिर डॉट्स आते हैं कि चार डॉट लगा लो तो आसपास मच्छर नहीं घूमेंगे, स्प्रे आते हैं, जो भी आपको कंफर्टेबल हो। मैं काफ़ी टाइम से वो चार डॉट वाला यूज़ कर रही हूँ, पर मुझे कई बार लगता है कि ये हर वक्त इफेक्टिव नहीं है। तो अगर आपने कोई Insect Repeller यूज़ किया है जो बहुत सही है, लगाने के बाद एक मच्छर भी आसपास नहीं गुजरता है, तो प्लीज़ मेरे साथ शेयर करिएगा, मेरे को कमेंट में बताइएगा, मैं भी ऐसा कोई प्रोडक्ट ट्राई करना चाहूँगी। फ़िलहाल तो वो फोर डॉट वाले, और कभी-कभी अगर पार्क वार्क में जाते हैं तो ओडोमॉस लगा देती हूँ हाथ पैर में। अभी तो फ़िलहाल यही प्रोटेक्शन है मच्छर से। नेक्स्ट है O R S. O R S मतलब अपने आप सबको पता है, बड़े लोग अपने इलेक्ट्रॉल पीते हैं ना, वही ओ आर एस है।
जब बहुत ज़्यादा दस्त लगते हैं बच्चों को, तब ओ आर एस बार बार पिलाना ज़रूरी होता है। एक पैकेट कोशिश करिए हमेशा घर में पहले से रखें, क्योंकि पता नहीं ना बच्चे को दस्त कब लगे, ये तो कुछ फिक्स नहीं होता टाइमिंग। अगर ऐसे टाइम पे लगे जब दवाई की दुकान खुली नहीं रहती है, तब तुरंत भागोगे, तो उससे अच्छा है एक पैकेट कम से कम ओ आर एस का हमेशा घर पे रखिए। सैवलॉन और डेटॉल का तो मुझे बोलने का ज़रूरत भी नहीं है, अपने सबको पता है कहीं पे लग वग जाता है तो पहले उस जगह को क्लीन करने के लिए सैवलॉन या डेटॉल कोई भी एंटीसेप्टिक लिक्विड जो होता है हम उसको यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है बैंडेड्स। ये भी बताने की ज़रूरत नहीं है कि बैंडेड की ज़रूरत क्यों पड़ती है। बैंडेड के साथ साथ ना एक मस्किन टेप आता है जो कि स्किन के लिए होता है, वो कॉटन और सेफ्रोमेसिन, ये तीन चीज़ भी रखा करो। ये कब काम आती है? जब बच्चे को थोड़ा सा कट गया, मे बी थोड़ा सा बड़ा कट है कि या फिर ऐसा लंबा कट है कि आपका बैंडेड में नहीं आएगा, तब क्या करिए, थोड़ा सा सोफ्रामेसिन लगाकर, रुई लगाकर उसके ऊपर आप टेप लगा सकते हैं। ऑफ कोर्स अगर मेजर कट है तो आपको पहले डॉक्टर के पास जाना ही पड़ेगा, बट अगर जैसे स्क्रैचेस आ जाते हैं, बच्चे खेलते हैं ना तो पता नहीं चलता कहाँ कहाँ से कैसे कैसे लगा कर ले आते हैं। तो अगर स्क्रैच व्रैच है और बच्चा परेशान हो रहा है, तो है तो हल्का ही स्क्रैच, बट बार बार उसमें लग रहा है तो उसमें दर्द हो रहा है, then that comes really handy जब आपके पास कॉटन हो, सोफ्रामेसिन हो और, और एक टेप हो। Wipes for the very obvious reasons और sanitizer also for the very obvious reasons. और सैनिटाइज़र अब कोविड के बाद तो सबके घर में सैनिटाइज़र ऐसे ही मिल जाता है यार। अब हम बात करेंगे दवाइयों के बारे में, जिसके लिए video बनाया था। दवाइयों में कौन सी ऐसी दवाई है जो हर वक्त आपके घर में होनी चाहिए अगर बच्चे हैं तो। सबसे पहला है पेन किलर। पेन किलर्स में मोस्टली पैरासीटामोल दिया जाता है, आइब्यूजेसिक भी दिया जाता है, बट वो आपका डॉक्टर डिसाइड करेगा कि कब कैसा पेन किलर देने का ज़रूरत है। अच्छा, जैसे कि मैंने पहले बोला, अगर रात को बुखार हो गया बच्चे को तब आप क्या करेंगे, तब आप रात को कहाँ दवाई लेने जाएंगे? इसलिए हर वक्त घर में कैलपॉल या जो भी पैरासीटामोल आप बच्चे को देते हो उस ब्रांड का अपने घर पर ज़रूर रखिए। नेक्स्ट है नो वॉर्म। बच्चों के पेट में कीड़ों का प्रॉब्लम बहुत कॉमन है। I think yearly once doctor suggest करते हैं कि वॉर्मिंग टैबलेट्स या वॉर्मिंग वो लिक्विड जो आता है वो दे, तो वो भी आप घर में रख सकते हैं। नेक्स्ट है बेबी वेपोरब। मोस्टली इंडिया में अपना विक्स का वेपोरब ही चलता है। अगेन ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल है क्योंकि बहुत लोगों का ये मानना है कि विक्स बच्चों के चेस्ट पे नहीं लगाना चाहिए या ऐसा वैसा। मैंने इंटरनेट पे बहुत जगह ये चीज़ पढ़ी थी। आ, साल भर से पहले तो of course even I agree नहीं लगाना चाहिए, बट आफ्टर that मेरे बच्चों को जब सर्दी खांसी ऐसी लगती है तो उससे काफ़ी रिलीफ मिलता है। प्लस हम खुद बचपन से देखते आ रहे हैं, मम्मा लगाती थी हाथों पर, पैरों पे और चेस्ट पे, वो हमेशा काम करता था। तो I still believe कि इसमें कोई हानि, इसमें कुछ ख़राब नहीं है, but it's a personal opinion. तो विक्स वेपोरब लगाने से पहले आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट कर सकते हैं और उनका सजेशन ले सकते हैं कि लगाना चाहिए या नहीं बच्चे को। अभी जो मैंने आपको बोला ये प्योरली मेरा पर्सनल ओपिनियन है। Nappy cream for obvious reason nappy rashes हो जाते हैं जब बच्चा काफ़ी टाइम तक नैपीज़ पहनता है तो उसके लिए क्रीम ज़रूर रखें। Cough syrup again there are two types of cough mostly there are two types of cough dry cough या वेट कफ। अगर आपको आइडेंटिफाई करना आता है तब तो खुद से दवाई दीजिए, वरना पहले डॉक्टर से बात करिए कि इस टाइप की खांसी है तो उसको कौन से सिरप देनी चाहिए, क्योंकि हम लोग को लगता है कि खांसी है तो बस कफ सिरप दे दो, पर ऐसा नहीं होता है। कफ भी बहुत तरह के होते हैं। वो डॉक्टर खांसी देख के समझ जाता है कि किस टाइप का कफ है, उसको ड्राई से ड्राई कफ है या वेट कफ है या जो बोलते हैं ना वीजिंग वाला कफ है। तो देर आर डिफरेंट थिंग्स. मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ कि आपको एग्जैक्ट बता सकूँ, पर इतना ज़रूर समझती हूँ कि हर कफ अलग टाइप का होता है और सारे कफ पे एक ही दवाई नहीं काम करता। यही वो कारण है कि हम कई बार बोलते हैं इतना बढ़िया दवाई था कफ का, एक बार लिया लेते ही ठीक हो गया, और सेकेंड टाइम जब या फिर थर्ड टाइम हम लोग लेते हैं तो हम लोग सोचते हैं यार इतना अच्छा दवाई था, इसको क्या हो गया, ये काम क्यों नहीं कर रहा, पिछले बार तो एक बार में असर कर गया था, मेरा सर्दी पूरा ठीक हो गया था, खांसी पूरा ठीक हो गया था। यही कारण है कि खांसी भी अलग अलग टाइप की होती है। डॉक्टर्स इस चीज़ के एक्सपर्ट हैं, हम लोग नहीं हैं। एंटी हिस्टामाइन क्रीम, ये क्रीम लगाया जाता है एलर्जी पर। काफ़ी सारे बच्चों को एलर्जी की प्रॉब्लम रहती है कि कोई चीज़ के टच कर लिया या कोई कोई चीज़ से रिएक्शन होके उनको एलर्जीज़ की वजह से स्किन में रैशेज़ हो जाते हैं। तो अगर आपके पास ये क्रीम रहेगा तो जैसे ही आप ये क्रीम लगाओगे आपको डिफरेंस, तो the child will feel better, even rashes will become better. तो ये क्रीम आप हर वक्त घर पे रख सकते हो। ठीक, बच्चों के लिए एक उल्टी की दवाई भी घर में रखने की बहुत ज़रूरत है। आपका डॉक्टर जो आपको सजेस्ट करता है आपके बच्चे के हिसाब से उल्टी की दवाई, वही आप घर पे रखो। मुझे मेरे डॉक्टर ने ऑनडेम बताया हुआ है तो मैं घर पर ऑनडेम रखती हूँ कि कभी भी अगर उल्टी की प्रॉब्लम हुई बच्चे को या दस्त लगने लग गए तो मैं ऑनडेम, पेट का रिलेटेड कोई भी इशू होने से मुझे बोला गया है डॉक्टर का ऑनडेम, तो मैं वही देती हूँ। आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लिए कि आपके बच्चे के लिए बेस्ट ऐसा कौन सा दवाई अर्जेंटली घर पे रखना चाहिए कि कभी उल्टी या फिर पेट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो वो आप दवाई दे सको। क्या आपको पता है कि आपके बच्चे की एज के हिसाब से उसका वेट कितना होना सही है, चाहे लड़का हो या लड़की, दोनों के एज के हिसाब से वेट के बारे में मैंने डिटेल में डिस्कस किया है इस video में, तो आप ये देख सकते हैं। तो गाइज़ मैं हूँ प्रीतिका लूनिया और आप देख रहे थे कैप्टन प्रीतिका। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thank you.